एमपी के शिवपुरी में पंचायद भौन के सामने शौच करने पर दो दलित बच्चों की हत्या बिजेपी का आरो केंद्र से 22 रुपे में खरीद कर 24 रुपे में बेच कर मुनाफ़ा कमाना चाहती है दिल्ली सरकार पठान कोट शिरीनगर में एर बेस या सुरक्षा मुख्याले पर मजदूर बन कर हमला कर सकते हैं आतंकी सेना की कूपिय विंक का अलड यूपी में अवेद संबंध पस अक्थुई योगी सरकार शादी के बाद दूसरी महिलां से संबंध रखने वाले पूर्शों को भुगतना पड़ेगा दंड हर्याणा में अशोक्ताउवा ने हुड़्डा पसाधा निशाना कहा एक नेता ने वादे कर दिये मैनिफेस्टों का क्या मतलब पहली खबर आपको बता दी कि मध्यप्रदेश के शिवपुरी जिले के बावखेडी गाउं में बुद्धवार को पंचायर भोन के सामने शौच करने के आरोप में दो दलित बच्चों को दो लोगों ने कठित तौर पर पीट-पीट कर माल डाला सिर्सौद पुलिस थाने के प्रवारी निरिचक आरिस धाकड ने बताया कि ये घटना सुबे बावखेडी गाउं में हुई उन्होंने बताया कि दोनों बच्चों रोशनी 12 साल की और अभिनाश 10 साल को गंभीर चोटे आई उन्होंने तुरंत जिलास्पताल ले जाये गया जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत गोशिक कर दिया धाकड ने कहा कि आरोपियों की तलाश की जा रही है मामले में विस्तरत जानकारी का इंतिजार है राश्ट्रीय राजधाने दिल्ली में प्याज पर टकरार बढ़ती जा रही है बिजेपी ने आरोप लगाया है कि दिल्ली की केजरिवाल सरकार केंद्र से 22 रुपे में प्याज खरीद कर 24 रुपे में बेच कर मुनाफ़ा कमाना चाहती है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने जनता से वादा किया है कि हम जल्द ही दिल्ली में सस्ता प्याज बेचेंगे सीम केजरिवाल के स्वादे पर दिल्ली के भिजेपी अध्यक्ष मनुस्तिवारी ने मेडिया से बात चीत करते वे कहा कि जो प्याज दिल्ली सरकार को 22 रुपे किलो मिल रहा है उसको 24 रुपे प्रती किलो बेच रही है यानि केंडी सरकार से मिले प्याज पर भी केजरीवाल सरकार 2 रुपे प्रती किलो मुनाफ़ा कमाना चाहती है पाकिस्तानी आतंकी संग्टन का एक बार फिर भारत में हम लोग के फिराक में हैं सूत्रों के मताबिक सेना की खूफिया विंग ने अलर्ट जारी किया है जिसके मताबिक आतंकवादी, पठानकोट, अमरिस सर्फ, शिरिनगर और अन्ड मैट्रो सिटी में हम लोग को अंजाम देने की फिराक में है इन्पुट के मताबिक इन जगों पर अलग-अलग गुट में आतंकी पहुँचे हैं और पांच से दस आतंक्यों के होने का शक है अलट के मताबिक आतंकवादी मजदूर के भेश में हो सकते हैं साथ ही मिल्टरी इंजिनरिंग सर्फिस के कुछ लोगों पर भी शक है ये लोग आतंक्यों के साथ मिले हो सकते हैं निशाने पर एरबेस और सुरक्षा बलो का कोई बड़ा मुख्याले है योगी आदितनाथ ने अवेद संबंध पर सक्थ रुख अपनाते हुए बड़ा एलान क्या है योगी ने कहा कि शादी के बाद दूसरी महिलाओं से संबंध रखने वाले पुर्षों को डेंड भुगतना होगा ट्रिपल तलाग की पीडित महिलाओं से समवाद के कारकर में योगी ने कहा कि एक शादी करके दूसरी महिला को रखने वाले हिंदू पुर्षों को भी डंडित करने का काम यूपी सरकार करेगी इसके साथ ही उन्होंने एक और बड़ा एलान किया है योगी ने कहा कि ट्रिपल तलाग से पीडित महिलाओं का मुकदमा सरकार लड़ेगी चुनाव से ठीत पहले राज कॉंग्रिस की कमान गवाने के बाद अशोक तंवर ने भुपेंडर सिंग हुड़ा पर निशान साथ तेवे कहा कि जब एक नेता ने घोशडा कर दी है तो मैनिफेस्टो कमेटी का क्या मतलब है कुमारी शैलजार हुड़ा को राज कॉंग्रिस की कमान मिलने के बाद से अशोक तंवर ने पार्टी मीटिंग से दूरी बना रख लिया पूरी तरहे से बगावत के मूड में नजर आ रहे अशोक तंवर मैनिफेस्टो कमेटी की मीटिंग में नहीं पहुँचे उन्हें ने कहा जब एक नेता सारे वादे खुद ही कर चुका है तो मुझे नहीं लगता कि किसी मीटिंग में जाना चरूरी है बता दे कि भुपेंद्र सिंग हुड़ा ने 18 अगस्पो रोहतक में बुलाई के रैली के दौरान चार उपमुख मंत्री बनाए जाने समेट कई बड़े वादे किये थे